आज की यह वीडियो हिंदी गद्य की महासंग्राम और रामबाण होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में जो मैं आपको प्रश्न बताने वाला हूं, गारंटी है यही प्रश्न लगभग लगभग आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। यदि मान लीजिए आपका पेपर यानी प्रश्न पत्र जो पूर्णांक है वो 75 नंबर का होता है, तो मेरे द्वारा बताया गया आज की इस वीडियो से सिर्फ आपकी परीक्षा में कम से कम 40 से लेकर, ठीक है, 60 नंबर तक इसी वीडियो से लगभग लगभग क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। 40 से 50% तो 100% आएंगे ही आएंगे, बाकी 10-5% वो की गारंटी नहीं ले सकते, लेकिन 40 नंबर के जो प्रश्न हैं आज की इस वीडियो से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, इस बात की हम गारंटी दे रहे हैं। इससे ज़्यादा ही होगा, कम नहीं होगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और इस वीडियो में BA third year sorry BA third semester के हिंदी गद्य के most important question and answer है, यानी कि क्वेश्चन भी है और उसका उत्तर भी है। कौन कौन से प्रश्न हैं जिनको आपको तैयार करके इस बार जाना है जो कि आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि ये वीडियो आप सभी के रिक्वायरमेंट और नई शिक्षा नीति को देखते हुए इस बार उसी हिसाब से तैयार की गई है, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, क्वेश्चन आंसर दोनों मिलेंगे और लास्ट में आपको हम कुछ यूनिक ट्रिक भी बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा, गारंटी है आपको पास हो जाएंगे, ठीक है। और लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। देखिए हिंदी है सब्जेक्ट, तृतीय सेमेस्टर है, प्रश्न पत्र का नाम हिंदी गद्य है, ये आप जानकारी यहाँ पर ले पा रहे हैं। चलिए हम आते हैं क्वेश्चन पे। पहला प्रश्न है कि आत्मकथा के उद्भव और विकास पर टिप्पणी लिखिए, यानी कि जो आत्मकथा विधा है, ठीक है, हिंदी गद्य की, उसके बारे में स्टार्टिंग कब हुई इसकी, उसके विकास के बारे में बताइए। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। आपकी जानकारी के लिए बता दें, आत्मकथा हिंदी गद्य साहित्य की एक महत्वपूर्ण विधा है, ठीक है। क्या है? एक प्रकार की एक विधा है, ठीक है। बहुत सारी विधाएं होती, कहानी है, आत्मकथा है, संस्मरण है और ठीक है उपन्यास है, कहानी है, बहुत सारी मतलब कि हिंदी गद्य के बहुत सारी विधाएं हैं, जिसमें से एक आत्मकथा भी है, ठीक है। ये हिंदी गद्य साहित्य की एक महत्वपूर्ण गद्य, ठीक है, गद्य विधा है। जब कोई लेखक अपने व्यतीत जीवन के विभिन्न अनुभवों एवं घटनाओं का तटस्थ भाव से सुव्यवस्थित वर्णन लिखता है तो वह आत्मकथा लिखता है, यानी कि वो आत्मकथा कहलाता है। तो इस प्रकार लिखेंगे आप उत्तर। आप सिंपल सा मान लीजिए कि आप एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपकी उम्र 50 साल हो गई, ठीक है। 50 साल के बाद आपने एक नोटबुक उठाया और पेन उठाया, आपने जब आपके जन्म हुआ, ठीक है, जन्म कब हुआ, किस सन में हुआ, ठीक है, आपकी पढ़ाई कैसे हुई, ठीक है, उसके बाद आपने नौकरी कौन सी की, नौकरी के बाद आपकी शादी कैसे हुई, फिर बच्चे हुए, फिर बच्चे को पढ़ाई लिखाई, ठीक है, और आपने अपने जीवन में क्या संघर्ष किया, ये सब आप एक मान लीजिए कि नोटबुक है उसमें लिखा, बस यही हो गई आत्मकथा। यानी कि अपनी जो बीती है, जो हमने 50 साल हमने कार गुजारे हैं, ठीक है, तो 50 साल में हमने क्या किया है, वही जो पूरा स्टेप बाय स्टेप आप पूरा वर्णन करें, वही होता है जी वो आत्मकथा, ठीक है। यानी कि स्वयं की कथा को आत्मकथा कहते हैं। आत्म यानी कि स्वयं की जो पूरी कथा है, मतलब जीवन जो चर्चा चल रही है, सिंपल सा उत्तर। बस इसी तरह आत्मकथा के बारे में लिखेंगे और इसका विकास के बारे में, उद्भव के बारे में आगे हम आपको बता रहे हैं। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, परीक्षा में लगातार आता ही आता है, ठीक है। चलिए हम आते हैं मेन पॉइंट पे आएंगे, ठीक है।
हिंदी साहित्य में आत्मकथा का उद्भव लगभग 400 वर्ष पहले हुआ। जैसे क्वेश्चन आ जाए कि भैया आत्मकथा का जो स्टार्टिंग है, उद्भव है, वो कब हुआ था, तो आप वहाँ पर लिख देंगे कि करीब करीब 400 वर्ष पहले इसका जो है वो उद्भव हुआ था। बट इसकी कोई ए, मतलब कि गारंटी नहीं है कि किस सन में, किस दिन या कैसे, ये इसकी कोई गारंटी नहीं। लेकिन 400 वर्ष पहले इसका उद्भव शुरुआत हुई थी। और बनारसी दास एक प्रमुख आ, वो हैं क्या, लेखक और कवि हैं, ठीक है। तो बनारसी बनारसी दास जैन रचित, यानी कि इन्होंने एक रचना रची है जो कि कवि हैं, अर्धकथा, ठीक है, को प्रथम आत्मकथा माना गया है, ठीक है। यानी कि जैसे कोई कहे कि भैया आत्मकथा का उद्भव तो भैया 400 वर्ष पहले पूर्व माना गया, लेकिन सबसे पहली आत्मकथा कौन सी लिखी गई थी, मतलब स्वयं पर लिखी गई कथा कौन सी थी पहली, तो आ, बहुत सारे विद्वान के, बहुत सारे कवि के अलग अलग मतभेद है, लेकिन बनारसी दास जैन रचित अर्ध कथा को प्रथम आत्मकथा माना गया है, ठीक है। और डॉक्टर रामचंद्र तिवारी ने भी आत्मकथा लेखन का प्रारंभ यहीं से माना है, यानी कि अर्धकथा पे। उनका कथन है कि आत्मकथा लिखने वालों में जिस निरपेक्ष और तटस्थ दृष्टि की आवश्यकता होती वह निश्चय ही बनारसी दास में थी। उन्होंने अपने सारे गुण दोष को सच्चाई के साथ व्यक्त किया है और आत्मकथा पद्य में लिखी गई। इसके अतिरिक्त ठीक है, पूरे मध्यकाल में आत्मकथा का उल्लेख नहीं मिलता है। आत्मकथा के विकास को निम्नलिखित सोपानों में विभक्त किया गया है। यानी कहने का मतलब है कि बनारसी दास जी ने अपना पूरा जीवन जो है वो अर्धकथा नामक एक रस, जो आत्मकथा है इसमें पूरा बताया है और काफ़ी जो कवि हैं, काफ़ी लेखक इससे संतुष्ट भी हैं, ठीक है। और इस आत्मकथा को कई सारे विकास खंडों में विभक्त किया गया, जैसे कि भारतीय युग में, द्विवेदी युग में, ठीक है, स्वतंत्रोत्तर युग में। तो इस प्रकार आप इसका सिंपल सा उत्तर लिखेंगे। बाकी अगर आपके पास समय तो और भी पूरा उत्तर है। देखिए अति लघु उत्तरीय में आया तब भी लिखिए, लघु उत्तरीय में आया तब भी लिखिए, दीर्घ उत्तरीय में आया तब भी लिखिए। हमने इस बार पूरा प्रयास किया है, ठीक है, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, कहीं उत्तर ढूंढने की आवश्यकता ना पड़े, ठीक है। तो हमने उत्तर भी आपको बता दिया, ठीक है। और महत्वपूर्ण प्रश्न है अगला है कि इंटरव्यू, इंटरव्यू के बारे में आइए। देखिए आत्मकथा पे हमने टाइम ज़्यादा क्यों लिया, क्योंकि ये हाई लेवल का प्रश्न है, हमेशा आता है। इंटरव्यू के उद्भव तथा विकास पर प्रकाश डालिए। इंटरव्यू भी एक विधा है, लेकिन ये काफ़ी नई है कंपेयर कंपेरिजन टू उपन्यास, यानी कि नोवेल से काफ़ी ये लेटेस्ट है, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप लिखेंगे, आ, लिखेंगे कि हिंदी साहित्य में इस विधा का सूत्र पात्र प्रारंभ में पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से हुआ, आगे चलकर आगे चलकर स्वतंत्र पुस्तकों के रूप में कृतियाँ प्रकाशित हुई, ठीक है। हिंदी गद्य में इस विधा के प्रवर्तन का श्रेय बनारसी दास चतुर्वेदी को है। विशाल भारत में प्रकाशित रत्नाकर जी ने इस बात और प्रेमचंद जी के साथ दो दिन इस दिशा में उनकी उल्लेखनीय रचना है। इसके बाद 1933 में पंडित श्री राम मिश्रा का कबूतर नामक इंटरव्यू प्रकाशित हुआ। ठीक है, सात वर्ष बाद डॉक्टर सत्येंद्र में सत्येंद्र के संपादकत्व में प्रकाशित साधना पत्रिका के मार्च अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस के अंक का इस विधा के विकास महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक है, इस अंक में जगदीश प्रसाद चतुर्वेदी द्वारा भदंत आनंद और कौशल्यायन में कौशल्यायन से और चिरंजीव लाल एकांकी द्वारा महादेवी वर्मा के लिए किए गए इंटरव्यू प्रकाशित है। यानी कि इस क्वेश्चन का मतलब ये है, सब सिंपल पर लिखेंगे कि इंटरव्यू जो एक विधा है, ठीक है, इसकी जो स्टार्टिंग है वो पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से शुरू हुई, ठीक है, और धीरे धीरे वो चलकर स्वतंत्र पुस्तकों के रूप में कृतियों के प्रकाश मतलब रचनाओं में प्रकाशित होने लगी, ठीक है। उसके बाद हिंदी गद्य में इस विधा का परिवर्तन जो है वो परिवर्तन का जो श्रेय है वो बनारसी दास चतुर्वेदी को जाता है। इन्होंने इसको एक पहले रचनाएं कृतियाँ लिखी जाती थी पत्र पत्रिकाएँ, लेकिन फिर इन्होंने एक ऐसा मोड़ आया तो इन्होंने ऐसा क्या कर मतलब कर दिया जिससे इंटरव्यू एक विधा बन गई, ठीक है। तो मेन जो श्रेय है वो बनारसी दास चतुर्वेदी को जाता है। बाकी आप यहाँ पर पूरी जानकारी पढ़ सकते हैं, ठीक है। विशाल भारत इंटरव्यू आया, ठीक, विशाल भारत, ठीक है। उसके बाद इसी तरह पूरी जानकारी पढ़ लेंगे। काफ़ी बार क्वेश्चन आया, लेकिन ये नहीं कि हमेशा आता है। अगला क्वेश्चन मुक्तिबोध है। मुक्तिबोध से जुड़ा एक क्वेश्चन पक्का आपकी परीक्षा में आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, और इसके बारे में जरूर तैयार कर लीजिएगा। मुक्तिबोध से जुड़े एक दो क्वेश्चन आएंगे। तो गजानन माधव मुक्तिबोध इनका पूरा नाम है, हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध रचनाकार हैं। मुक्तिबोध का जन्म तेरह नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में मध्य प्रदेश के जनपद मुरैना के, ठीक है, सोयरपुर कस्बा में हुआ था। इनके पिता का नाम माधव राय और माता का नाम पार्वती बाई थे। इन्होंने प्रारंभिक जो शिक्षा है उज्जैन से प्राप्त की है, ठीक है, कहाँ पे? उज्जैन से प्राप्त की है। और आप लोगों को मालूम है उज्जैन मध्य प्रदेश में ही है। और मुक्तिबोध जी के पिता पुलिस विभाग में इंस्पेक्टर थे और प्रायः उनका तबादला होता रहता था, मतलब कि जो पोस्टिंग है वो होती रहती थी। इसी कारण से मुक्तिबोध जी की पढ़ाई बाधा आती रहती थी, ठीक है। ये बीए उत्तीर्ण करने के पश्चात मॉडर्न स्कूल के अध्यापक हो गए और तथा इनकी अंग्रेजी, रूसी, फ्रेंच और वैज्ञानिक उपन्यासों में रुचि थी। यानी कि ध्यान रखेंगे, अंग्रेजी, फ्रेंच, रूसी एवं वैज्ञानिक भाषा में रुचि थी। इस प्रकार इनका परिचय लिखेंगे। बाकी और भी पूरा परिचय आप पढ़ लेंगे। और इनकी सर्वप्रथम जो ठीक है, सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ तैंतालीस में इनकी कविताएं अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक में छपी, ठीक है। सबसे पहले इनकी जो रचनाएं हैं वो उन्नीस सौ तैंतालीस में आई, ठीक है, वो भी अज्ञेय द्वारा संपादित एक तार सप्तक था उसमें छपी थी। तो पूरा परिचय पढ़ लेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है और आगे भी बहुत सारे क्वेश्चन है, इसलिए ज़्यादा हम टाइम नहीं लेंगे। बाकी इनके देवासन के बारे में पूरी जानकारी दी गई है। उन्नीस सौ चौंसठ में देवासन हुआ, जान मतलब इनका जीवन परिचय आ सकता है तो ध्यान रखेंगे।
एक लेखक की डायरी की भूमिका, ठीक है, तो ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन है, डायरी से जुड़ा क्वेश्चन, ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे। तो एक लेखक की डायरी की भूमिका, प्रस्तुत डायरी का शीर्षक वस्तुतः एक साहित्य की डायरी है। इसके लेखक श्री गजानन माधव मुक्तिबोध जी हैं, ठीक है, जो मतलब कि एक साहित्यिक की डायरी, डायरी जो है, ठीक है, इसके लेखक है गजानन माधव मुक्तिबोध जी, ठीक है। वे बचपन से ही अंतर्मुखी और आत्मकेंद्रित स्वभाव के थे। ये अत्यंत जिज्ञासु भी थे। चित्त विचलन में उनकी एक प्रमुख प्रवृत्ति थी जिसे मुक्तिबोध एवं अर्थांतर गामी प्रवृत्ति कहते हैं। डायरी शब्द से इस भ्रम में नहीं पड़ना चाहिए कि मुक्तिबोध की डायरी तिथिवार डायरी है, ठीक है। बहुत से लोग डायरी लिख लेंगे ना तो डायरी लोग सुनेंगे मत डेट वाली सब पढ़ी होंगी, वही होगी, ठीक है, डेट पड़ा होगा और उनका वो पड़ा होगा, साल पड़ा होगा, ये सब ये वाला नहीं है डायरी, ठीक है। लेकिन मन में आपके पहली बार वही सोच आएगी, वही वाली डायरी, लेकिन वास्तव में ये एक साहित्यिक की डायरी थी जिसमें रचनाएं हुआ करती थी, ठीक है। उस स्तंभ का नाम था जिसके अंतर्गत मुक्तिबोध ने अनेक प्रश्नों पर अपने विचार व्यक्त किए थे, ठीक है। तो इसी प्रकार लिख देंगे इनके बारे में अगर प्रश्न आएगा तो, ठीक है। काफ़ी बार पूछा गया इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, वरना इस वीडियो में रखता ही नहीं। हमने इस वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चन थे, लेकिन वही क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं जो पिछले फाइनल सालों में कई बार रिपीटेड भी हैं और आगामी परीक्षा के लिए हेल्पफुल है। अगला प्रश्न राहुल सांकृत्यायन से जुड़ा आएगा, ये प्रमुख कवि और लेखक हैं, तो ध्यान देंगे। व्यक्तिगत एवं कृतित्व पर प्रकाश डालिए, यानी कि इनके जो व्यक्तिगत जीवन था, उनकी जो रचनाएं थे उसके बारे में लिखना है, ठीक है, यानी कुल मिलाकर जीवन परिचय, ठीक है। तो राहुल सांकृत्यायन का जन्म 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को आजमगढ़ जिले के पंदाहा गांव में हुआ था, ठीक है। पंदाहा उनका ननिहाल था, जबकि पंदाहा में 10 मील दूर उनका पैतृक निवास था, यानी कि उनका जो निजी यानी कि पिता का घर था, ठीक है। उनके पिता का नाम गोवर्धन पांडे था तथा माता का नाम कुलवंती था। राहुल सांकृत्यायन का मूल नाम केदारनाथ पांडे था, इस बात को ध्यान रखेंगे। ये अति लघु उत्तर में प्रश्न फंस सकता है कि इस राहुल सांकृत्यायन का मूल नाम बताइए, तो आपको ध्यान रखना है केदारनाथ पांडे, ठीक है। देखिए क्लियर हुआ आपको, एक और प्लस पॉइंट यहाँ पर, ठीक है। राहुल सांकृत्यायन उनका गोत्र नाम था और राहुल नाम उनको तब मिला जब उन्होंने 1930 में श्रीलंका में बौद्ध धर्म स्वीकार किया। बौद्ध धर्म होने से पूर्व राहुल जी को दामोदर स्वामी के नाम से भी पुकारा जाता था, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसी तरह पूरा का पूरा जीवन परिचय और उनके साहित्यिक जीवन में क्या योगदान रहा, कौन कौन सी रचनाएं इनकी प्रकाशित हुई और क्या क्या इन्होंने साहित्यिक में अपना योगदान दिया, ये पूरी जानकारी आपको उनके जीवन परिचय में पढ़ लेना है। राहुल सांकृत्यायन से जुड़ा एक प्रश्न जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। और अगला प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, डॉक्टर विद्या निवास मिश्र जी से जुड़ा आ सकता है परीक्षा में, ठीक है। तो इनका जीवन परिचय आप पढ़ लेंगे। जीवन परिचय में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, इनका जन्म कहाँ हुआ, माता पिता, इनकी साहित्यिक रचनाएं कितनी पढ़ाई की है, ठीक है, इन्हें कौन कौन रचनाएं रची हैं, किस सन में रची हैं, ठीक है, वही आपके सिलेबस में, वही प्रश्न परीक्षा में आते हैं। बस मेन पॉइंट यही है। जीवन परिचय में मतलब उस कवि का पूरा का पूरा ए टू जेड आ जाएगा, ठीक है।
ए टू जेड जानकारी। पंडित विद्यानिवास मिश्र का जन्म जो है जनवरी 1926 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिला उसमें पकड़डीहा गांव में हुआ था। इन्होंने 1945 में प्रयाग विश्वविद्यालय में संस्कृत में एमए किया। ध्यान रखेंगे, विद्यानिवास जी इन्होंने प्रयागराज विश्वविद्यालय में संस्कृत भाषा में एमए किया, ठीक है, वो भी 1945 में, ठीक है। और हिंदी साहित्य सम्मेलन में स्वर्गीय राहुल सांकृत्यायन के निर्देशन में कोष कार्य किया। प्रोफेसर मिश्र हिंदी के मूर्धन्य साहित्यकार थे। इनकी द्वैता से हिंदी जगत का कोना कोना परिचित है, मतलब कि ऐसा कोई इंसान नहीं है जो इनके बारे में ना जानता हो। और इन्होंने अपना जीवन एक तरीके से साहित्यिक जीवन व्यतीत किया, ठीक है। तो इस प्रकार इनका परिचय लिखेंगे, पूरी जीवन परिचय यहाँ पर प्रस्तुत है और आप पढ़ लेंगे कब इनकी देवासन हुआ, कब कब इन्होंने किस कहाँ पर टीचिंग की, कहाँ पर पढ़ाया, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि अध्यक्ष पद पर ये थे, उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ सतहत्तर तक कार्य किया, ठीक है। और ध्यान रखेंगे इनको पद्म भूषण से प्रकाशित भी किया, मतलब पुरस्कृत भी किया गया है, ठीक है। इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित भी किया जा चुका है, इस पॉइंट को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। और भारतीय ज्ञानपीठ के न्यायी बोर्ड के सदस्य थे, ठीक है। तो इनके पास बहुत सारी अचीवमेंट थी, आपको तैयार कर लेना, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि भारतेंदु जी का आ, हिंदी साहित्य में स्थान बताइए, ठीक है। तो चलिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आएगा, आया है और आता रहेगा और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, ठीक है। भारतेंदु युग या फिर भारतेंदु जी युग निर्माता साहित्यकार के रूप में प्रतिष्ठित रहे हैं। इनका बहुमूल्य योगदान हिंदी पत्रकारिता, नाटक और काव्य के क्षेत्र में रहा, यानी कि इन्होंने बहुत सारी नाटक की रचनाएं की, पत्रकारिता की है, ठीक है, ठीक है, पत्रकार रहे हैं और काव्य की यानी कविताएं लिखी हैं। तो इन क्षेत्रों में इनका काफ़ी ज़्यादा बहुमूल्य और योगदान रहा है। भारतीय हरिश्चंद्र जी, भारतेंदु हरिश्चंद्र के युग से ही हिंदी में नाटकों का प्रारंभ माना जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। भारतेंदु हरिश्चंद्र के युग से ही नाटक जो है उसकी शुरुआत मानी जाती है। हिंदी को इन्होंने राष्ट्रभाषा के रूप में सुदृढ़ बनाने का प्रयास किया है, मतलब कि एक तरीके से जो हिंदी वो राष्ट्रभाषा के रूप में जानी जाए और लोग इससे परिचित रहें, इसका ये इनका प्रयास रहा है, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने ये को हिंदी गद्य के जनक के रूप में जाना जाता है। एक प्रकार से आप लोग कभी-कभी या क्वेश्चन आ जाता है कि भारतेंदु जी जो हैं वो क्या हैं, तो आप लोग वहाँ पर अगर ऑप्शन है हिंदी गद्य के जनक तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को हिंदी गद्य के जनक के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। उनका योगदान हिंदी गद्य की ठीक है, परिष्कृत भाषा बनाने में आ ठीक है अविस्मरणीय रहा है, बहुत ही योगदान रहा है, ठीक है। भारतेंदु जी ने दो भाषाओं का प्रयोग किया है, काव्य में ब्रज भाषा तथा गद्य लेखन में खड़ी बोली। काव्य भाषा में इन्होंने क्या यूज किया, ब्रज भाषा, और तथा गद्य लेखन में जो गद्य की रचनाएं रची उनमें खड़ी बोली का यूज किया है। इसी प्रकार पूरा जीवन परिचय, उनकी कितनी भाषाओं का नॉलेज था, कितनी कितनी भाषाओं में इनका, ठीक है, जो उनकी रचनाएं थी प्रकाशित हुई, पूरी जानकारी आपको मिल जाएंगी। इनकी रचनाओं में कौन सा भाव था वो सब आपको यहाँ पर वर्ण-, वर्णात्मक थी, व्यंग्यात्मक थी, हास्य थी, भावात्मक थी, ठीक है, तो ये पूरा परिचय पढ़ लेंगे, बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भैया ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय बताइए। तो जीवन परिचय में आप सभी को मालूम कि ए टू जेड जानकारी आ जाती है। तो हिंदी साहित्य के सर्वश्रेष्ठ, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख आलोचक भी हैं, ठीक है, समालोचक, इतिहासकार, अनुवादक, कवि एवं निबंधकार भी हैं, ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, ठीक है। निबंधकार के रूप में परिचित आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म जो अट्ठारह सौ चौरासी ईस्वी को बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ था। इनका पिता का नाम चंद्रबली शुक्ला था। नौ वर्ष की आयु में ही इनकी माता का देहावसान हो गया था। जब हमारे रामचंद्र शुक्ल जी नौ वर्ष के थे तब इनकी माता का डेथ हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। इनकी माता ने इनका पालन पोषण किया। अल्पवायु में ही, यानी कि बहुत ही कम उम्र में ही मात प्रेम से वंचित एवं विमाता के द्वारा किए गए, ठीक है, यातनाओं के कारण रामचंद्र शुक्ल जी समय से पूर्व ही परिपक्व व्यक्ति बन गए। ठीक है, पढ़ने के इच्छुक शुक्ल जी को अनुकूल वातावरण भी ना प्राप्त हो सका, मतलब कि एक माहौल नहीं ऐसा प्राप्त हो पाया जहाँ पर वो अच्छे से अपनी पढ़ाई कर सके। माहौल का मतलब ये हुआ कि जैसा आपके एरिया के, जैसे आपके पड़ोस का माहौल रहेगा, आपके बच्चे वैसे ही निकलेंगे। अगर आपके माहौल के मान लीजिए कि आपके पड़ोस में दस पंद्रह घर है, उसमें कोई भी बच्चा स्कूल नहीं जाता तो आपका बच्चा भी स्कूल नहीं जाएगा। जाए कितना भी आप कोशिश करेंगे वो पढ़ भेजेंगे, लेकिन वो आके पढ़ाई नहीं कर पाएगा। आपके एरिया का, आपके सेक्टर का, आपके शहर का, आपके गांव का माहौल, मतलब कि जो बगल के लोग हैं पड़ोसी, उनका माहौल, सब बच्चे पढ़ने जाते हैं, अच्छी टीचिंग करते हैं, तो आपका बच्चा भी अच्छी परफॉर्मेंस करेगा। ठीक है, तो माहौल का बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो वही बताया जा रहा है यहाँ पर। और मिर्ज़ापुर के लंदन मिशन स्कूल में 1901 ईस्वी में स्कूल फाइनल परीक्षा उत्तीर्ण की। इनके पिता की इच्छा थी कि शुक्ल जी कचहरी में जाकर, कचहरी में जाएं, ठीक है, मतलब कि वहाँ पर वकालत करें, ठीक है, तो ये थी इनकी मर्जी। तो रामचंद्र शुक्ल जी का इस प्रकार लिखेंगे उनका सिंपल सा परिचय, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आएगा जरूर, दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे रामचंद्र शुक्ल जी पे जुड़े। अगला कि भारतेंदु हरिश्चंद्र के जीवन परिचय दीजिए, तो सेम आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का भी जीवन परिचय याद कर लेना है, तैयार कर लेना है, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र भारतीय आधुनिक हिंदी साहित्य के जनक कहे जाते हैं। इनका जन्म काफ़ी में सितंबर 1850 ईस्वी में हुआ था। इनका पिता का नाम बाबू गोपाल चंद्र था, इनका उपनाम गिरधरदास था। भारतेंदु जी ने पाँच वर्ष की अल्पमायु में, यानी कि पाँच वर्ष के थे, ठीक है, में ही काव्य रचना करके सभी को आश्चर्यचकित कर दिया था, ठीक है। ये देखिए आप सुन क्या आ रहे हैं, भारतेंदु जी पाँच वर्ष की अल्पायु में काव्य रचना करके सभी को आश्चर्यचकित कर दिया था। बाल्यावस्था में ही इनके माता पिता का देहांत हो जाने के कारण उनके वात्सल्य से वंचित रहना पड़ा, यानी कि उनका प्यार मोहब्बत जो उनका एक भाई दुलार होता वो नहीं मिल पाया, क्योंकि बचपन में इनके माता पिता का देहावसान हो गया। उनकी स्कूली शिक्षा में व्यवधान पड़ गया, यानी कि बहुत सारी समस्या आएंगी, भाई माता पिता नहीं है तो बहुत सारी समस्या आएंगी, ठीक है। और इन्होंने विभिन्न उच्च ज्ञान प्राप्त कर लिया, लेकिन ना होने के कारण भी स्वयं से ही, यानी कि स्वयं से, यानी बता यहाँ पर क्या लिखा है, स्व अध्ययन, यानी कि स्वयं से काफ़ी ज़्यादा भाषाओं का ज्ञान प्राप्त कर लिया, जैसे हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, मराठी, फारसी, गुजराती, ठीक है। और उनका विवाह तेईस वर्ष के थे तभी हो गया था, ठीक है।
भारतेंदु जी बहुमुखी प्रतिभा के थे। उन्होंने साहित्यिक, साहित्य के अनेक क्षेत्रों में मौलिक युगांतकारी परिवर्तन किए हैं तथा हिंदी साहित्य को एक नई दिशा दिलाई। तो इसी तरह इनका पूरा जीवन परिचय पढ़ लेंगे। और यहाँ पर कब देहावसान हुआ, छत्तीस वर्ष की उम्र थी तभी इनका देहावसान हो गया अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में, और बहुत योगदान रहा हिंदी साहित्य के क्षेत्र में भारतेंदु की, इन्हीं के नाम पर पढ़ा है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला भी क्वेश्चन उतना ही महत्वपूर्ण है जितना ऊपर वाला था। एकांकी के विकास में राम कुमार वर्मा जी का योगदान बताइए, ठीक है। तो राम कुमार वर्मा जी का बहुत ही बड़ा योगदान रहा एकांकी जो विधा है इस क्षेत्र में, ठीक है। डॉक्टर राम कुमार वर्मा हिंदी एकांकी साहित्य विधा के जनक हैं, यानी कि एकांकी के एक प्रकार से फादर हैं, इन्होंने शुरुआत की है इसकी। रंगमंच और अभिनय से गहरा संबंध होने के कारण इनके एकांकी नाटकों में, ठीक है, अभिनेता का गुण प्रचुर, ठीक है, मात्रा में पाया जाता है। इन्होंने एकांकी की शिल्प विधान में कल्पना एवं भावना की उन्मुक्त उड़ान को संकुचित किया है, किंतु तीव्र रूप देकर एक नवीन प्रयोग किया है, जिससे स्वाभाविक और यथार्थ भाव की मर्यादा का बड़ी सुंदरता एवं कुशलता के साथ निर्वाह हो जाता है। एकांकी साहित्य के या फिर एकांकी साहित्य में युगांतर उपस्थित करने वालों में वे अग्रणी हैं। उन्होंने पाश्चात्य टेक्निक से प्रभाव ग्रहण कर हिंदी एकांकी में नए प्रयोग किए। उन्होंने कुल 900 के आसपास एकांकी सृजित की हैं, ठीक है, यानी कि उन्होंने करीब करीब 900 एकांकियां लिखी हैं, मतलब उन्होंने 900 एकांकियां प्रस्तुत की हैं, ठीक है। अब आप समझ सकते हैं 900 एकांकियां कितनी हो सकती हैं। और डॉक्टर रामकुमार वर्मा को आधुनिक एकांकी नाटकों का भीष्म पितामह यानी कि पिता भी कहा जाता है। अर्थात डॉक्टर वर्मा ने अपनी कृति योगदान में हिंदी एकांकी साहित्य को जो समृद्ध प्रदान की है, उन्हें उक्त उपाधि के लिए सर्वाधिक उच्च ठहराती है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने इस नाते भी महत्वपूर्ण है क्योंकि उन्होंने भारतीय ऐतिहासिक प्रसंगों को वर्तमान, ठीक है, समसामयिक संदर्भों के साथ जोड़कर उन्हें नूतन अर्थ प्रदान किया। दीपदान, कौमुदी महोत्सव, ठीक है, चार मित्रा तथा औरंगजेब और आखिरी रात, ऐसी बहुत सारी एकांकियां प्रस्तुत की हैं जो कि काफ़ी आज लोग जानते हैं और उसको पढ़ते हैं, तो बहुत योगदान रहा इनका। लक्ष्मी का स्वागत एकांकी, ये इतना महत्वपूर्ण है, समय तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। फणीश्वर नाथ रेणु से जुड़ा आपकी परीक्षा में दो, मैंने जब जब देखा है, पिछले साल का हमने उठाया पेपर, उससे पहला का भी, तो मैंने देखा कि दो पिछले साल भी आए थे 2021 में, दो 2022 में भी आए थे, 2023 में भी आए थे, और इस बार जो 23-24 का पेपर है इसमें भी दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे फणीश्वर नाथ रेणु जी पे। तो इनका पूरा जीवन परिचय और उनका जो हिंदी का योगदान है वो पढ़ लेंगे, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि भाई फणीश्वर नाथ रेणु जी आधुनिक आंचलिक कहानी के अत्यंत महत्वपूर्ण लेखक हैं। बचपन ही बचपन में ही घर में अनेक लोक कथाएं सुनकर लोक जीवन से इतने समृद्ध हो कि बड़े होकर अपनी रचनाओं में लोक जीवन की जो स्रोत सोनी प्रवाहित की, इसकी अविरल धारा में पाठ पाठकगण अग्र पर्यंत आचमन करते हैं, परंतु उससे परितृप्त नहीं हो पाते हैं। तो इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो हमारे फणीश्वर नाथ रेणु जो कवि हैं, इन जो कहानी के क्षेत्र में इन्होंने किस प्रकार से अपनी कला दिखाई है। मतलब कि कहानी जो होती है तो भाई कहानी में यही होता है कि कोई राजा रहता, कोई रंक रहता, कोई प्रजा रहती है, या फिर कहानी किसी भी अलग-अलग जो उसके रोल होते हैं वो हो सकते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के कहानी की जो कला है इन्होंने बहुत ही मार्मिक ढंग से, बहुत ही अच्छे ढंग से प्रस्तुत की है, जो कि आज प्रशंसनीय है। यानी कि लोग उसका आज लोग प्रशंसा करते हैं, लोग उसके बारे में पढ़ते हैं, जानते हैं। तो बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है ये, आया है कई बार और इस बार भी उम्मीद है आएगा, ठीक है। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है हिंदी कथा साहित्य में ज्ञान रंजन का स्थान निरूपित कीजिए। ये प्रश्न कभी आता है कभी नहीं आता है, ठीक है। तो ये आ भी सकता है नहीं भी आ सकता, तो आपके पास समय तो पढ़ें, अदरवाइज इग्नोर करें। देखिए हमने सोचा वो भी क्वेश्चन प्रस्तुत कर दे जो भी आने की संभावना कुछ है, तो इस क्वेश्चन की आने की संभावना कुछ परसेंट है, लेकिन मैंने प्रस्तुत कर दिया ताकि ये बाद में ना बोलने को मिले कि सर आपने बताया ही नहीं था, ठीक है। अगला क्वेश्चन बहुत ही हाई लेवल का प्रस्तुत होने जा रहा है, जो कि ज़्यादातर परीक्षाओं में, मतलब जब जब भी परीक्षा होती है हिंदी गद्य की, उसमें देखने को मिला है। महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय एवं साहित्यिक जीवन परिचय दीजिए, ठीक है। तो महादेवी वर्मा जी का जो जन्म है 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद शहर में हुआ था। इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा यानी कि शुरुआती जो परीक्षा वो इंदौर में हुई थी, इंदौर मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। 1916 में 16 ईस्वी में इनकी शिक्षा कुछ समय के लिए बाधित हुई, मतलब कि एक ऐसा समय आया जब इनकी शिक्षा रुक गई थी, बीच में इन्होंने पढ़ाई करना बंद कर दिया था। लेकिन बाद में 1919 ईस्वी में उन्होंने पुनः मतलब कि अपने पढ़ाई स्टार्ट कर दी, ठीक है। तो पुनः क्रास्थवेट कॉलेज प्रयाग में अपनी पढ़ाई प्रारंभ कर दी और 1932 ईस्वी में विश्वविद्यालय से ही संस्कृत भाषा में एमए करने के बाद प्रयाग में महिला विद्यापीठ की स्थापना कर प्रधानाचार्य नियुक्त हो गई। देख लीजिए कहाँ से कहाँ उठ गई। इन्होंने हिंदी साहित्य के कई दौरे देखे हैं, ठीक है। ये छायावादी काव्य के चार प्रमुख आधार स्तंभों में से के रूप में भी मानी जाती है, यानी कि चार छायावादी एक युग है, ठीक है, उस, उसमें एक चार स्तंभ है, तो चार स्तंभ में इनका भी एक स्थान है, ठीक है। तो उसे ही बताया जा रहा है कि इनका एक रूप है, मतलब कि छायावाद के जो स्तंभ है उसमें, ठीक है। इन्होंने अपनी रचनाओं में दर्द व पीड़ा की अभिव्यक्ति के कारण आधुनिक मीरा भी कहा जाता है, यानी कि इन्होंने जो रचनाएं हैं, इनकी जो मतलब कि कविताएँ हैं, रचनाएँ हैं, जो भी ये रचती थी, ठीक है, तो उसमें क्या था, उसमें बहुत ही दर्द था, बहुत ही पीड़ा था, इसलिए इनको आधुनिक मीरा भी कहा जाता है। इमोशनल टाइप वाली स्टोरी लिखती थी, ठीक है। तो और इनको, इनका जो निधन है, ये इस बात को ध्यान रखें कि आधुनिक मीरा किसको कहा जाता है, तो आप रखेंगे किसको, या मतलब कि आधुनिक मीरा किसे कहा जाता है, ये दिए प्रश्न आए तो आप वहाँ पर सिलेक्ट करेंगे महादेवी वर्मा। और इनका जो डेथ है यानी कि मृत्यु है उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में हुई थी। और लेखिका महादेवी वर्मा ने साहित्य के दोनों क्षेत्र गद्य और काव्य में सशक्त लेखिका के रूप में प्रतिष्ठा प्राप्त की है, ठीक है। और इनकी प्रमुख रचनाएं जो कि आपके समस्त प्रस्तुत है, अलग-अलग विधा की, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला कि डायरी के उद्भव एवं विकास पर प्रकाश डालिए, यानी कि जो डायरी एक विधा है, इसकी जो स्टार्टिंग हो कब हुई और इसका विकास कैसे हो उसके बारे में लिखेंगे। ये क्वेश्चन मतलब कि हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता है, तो आप पढ़ लेंगे तो बेटर ही रहेगा, बाकी आप चाहें तो इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है।
अगला है जैनेन्द्र कुमार की शैली पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। कभी कदार आता, हमेशा ये भी क्वेश्चन नहीं आता, तो इस बार भी उम्मीद है आने की, कुछ चांसेस हैं, ठीक है, हंड्रेड परसेंट नहीं चांस है। जिस क्वेश्चन की हंड्रेड परसेंट चांस है उनको मैं बता देता हूँ, जिनकी नहीं उनको भी बता देता हूँ, ठीक है। और हिंदी कथा साहित्य में यशपाल का स्थान, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है, ठीक है, तो आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, तो पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर सकते। अगला क्वेश्चन जो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ पिछले सालों में जब जब परीक्षा हुई तब तभी आया, तो उम्मीद यही जता जा रही है कि इस बार भी आएगा ही आएगा, ठीक है। संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर जानते हैं, ठीक है, और संस्मरण की परिभाषा पढ़ लीजिएगा और रेखा चित्र की भी परिभाषा पढ़ लीजिएगा और संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर भी तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। संस्मरण और रेखा चित्र में बहुत ही सूक्ष्म अंतर है, यानी कि बहुत ही एक तरीके से बोलते नहीं सूक्ष्म, माइक्रो, माइक्रो मतलब बहुत छोटा अंतर है, ठीक है। यदि लेखक व्यक्तिगत चित्रण तक की अस्मत को सीमित रखता है तो वह रचना रेखा चित्र की श्रेणी में आ जाएगी, ठीक है, यानी कि चित्र ही रखता है तो इसमें आ जाएगा, रेखा चित्र श्रेणी में आ जाएगा, ठीक है। मान लीजिए कोई लेखक है व्यक्तिगत, ठीक है, व्यक्तित्व चित्रण तक स्मृत करता है, कोई लेखक मान लीजिए है, ठीक है, और उसने लिखा, ठीक है, एक रेखा चित्र, ठीक है, तो रेखा चित्र क्या होता है, इसमें रेखा चित्र बनाया जाता है, तो ठीक है, लेखक व्यक्तिगत चित्र यानी कि कोई इंसान उसका चित्र, ठीक है, बना दे, ठीक है, और उसकी जो स्मृति, उसका जो माइंड है वो सीमित रख रहे, मतलब कि एक जिस हिसाब से होनी चाहिए, लिमिटेड ही, लिमिटेड ही हो, उसे ही हम कहेंगे रेखा चित्र, ठीक है, तो उसको रेखा चित्र श्रेणी में रखा जाएगा, यही हो गई इसकी परिभाषा। यदि लेखक स्मृतियों से प्रसंग को उभारने का काम करता है तो वह रचना संस्मरण कहलाएगी। मान लीजिए कोई रचना है, ठीक है, और लेखक उसमें स्मृतियाँ यानी कि जो मेमोरी होती है उसे प्रसंग जो होता है उसमें मेन जो मेन पॉइंट होता है, ठीक है, प्रसंग, भाई कोई पैराग्राफ तो उसका मेन पॉइंट प्रसंग ही कहलाएगा, ठीक है, तो प्रसंग को उभारने का काम करता है, मतलब कि जो उसमें का एक तरीके से पूरा निचोड़ रहता है उसको उभारने का काम करता है, वही होता है संस्मरण, ठीक है। संस्मरण में पूरा संदर्भ और प्रसंग अर्थवान होता है। रेखाचित्र में व्यक्त, ठीक है, रेखाचित्र में व्यक्त चित्रांकन का केंद्र बिंदु होता है। स्मृति में एक विशिष्ट प्रकार की संवेदना होती है, यह संवेदना हमारे नास्टेलॉजिक बोध से झंकृत कर देती है। संस्मरण से हमारा अतीत बोध जुड़ा हुआ है। अतीत का कोई मूल्यवान क्षण संस्मरण रचने को प्रेरित करता है। संस्मरण में कथा का ताना बाना सच्ची घटनाओं से बुना जाता है। संस्मरण आधुनिक गद्य विधा है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और हिंदी में संस्मरण साहित्य का प्रारंभ द्विवेदी युग से माना जाता है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। जो संस्मरण विधा है इसकी जो शुरुआत है वो द्विवेदी युग से मानी जाती है, ठीक है। कहानी के कथानक की संवेदनशीलता, संवेदनशीलता, चित्रकला के रंग, रो, ठीक है, चित्रकला के रंग, रेखाओं की सूक्ष्मता और संकेतिकता तथा संस्मरण के स्मृत तत्व के मिश्रण से रेखाचित्र गद्य की एक नवीन विधा है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। रेख, रेखा चित्र जो है ना वो एक नवीन विधा है, ठीक है, संस्मरण की तुलना में।
महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए टाइम दिया, आएगा परीक्षा में। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन है कि आता ही आता, इस बार भी आएगा। कहानी की परिभाषा लिखिए और कहानी का उद्भव है कहाँ पर हुआ, कैसे हुआ, इसके बारे में लिखिए। तो कहानी का शाब्दिक अर्थ है कहना किससे कहानियाँ ग्रामीण जीवन के लिए मनोरंजन के साधन और समय काटने के माध्यम होते हैं। इस प्रकार किसी भी विशेष घटना को अत्यंत रोचक और कौतूहलपूर्ण ढंग से प्रस्तुत करने की कला को ही कहानी कहते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी परिभाषा है, ठीक है। और वहीं पर एक प्रमुख विद्वान है जिन्होंने कहा है एच जी वेल्स, इन्होंने कहा कि कहानी वह कथा है जो एक घंटे में पढ़ी जा सके। वहीं पर प्रेमचंद्र के अनुसार भी परिभाषा, जयशंकर प्रसाद जी के अनुसार भी परिभाषा बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, इसको जरूर तैयार करके जाएंगे आप सभी, ठीक है। प्रेमचंद की कहानियों की विशेषताएं क्या, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में कई बार आ चुका है, इस बार भी पूरी उम्मीद है, तो इसको जरूर तैयार करके जाएंगे, ओके। और नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंशी प्रेमचंद को हिंदी कथा का सम्राट क्यों कहा जाता है, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन पिछले सालों में कई बार रिपीटेड, वैसे भी कॉमन क्वेश्चन परीक्षा में हमेशा आता भी है, ठीक है। और अगला प्रश्न जो प्रस्तुत होने जा रहा है, झांसी की रानी उपन्यास का मूल्यांकन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है कि वृंदावन वर्मा के अस्तित्व एवं कृतित्व पर प्रकाश डालिए, ठीक है। तो मतलब ये प्रश्न ना कभी आता है कभी नहीं आता, तो आप चाहे पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगला है कि उपन्यास और कहानी का अंतर बताइए, ठीक है। ये हाई लेवल का गारंटी वाला प्रश्न है, आएगा ही आएगा। उपन्यास की परिभाषा, कहानी की परिभाषा पढ़ लेंगे, उसके बाद उपन्यास और कहानी में डिफरेंस, गारंटी वाला क्वेश्चन। समय ज़्यादा नहीं, इसलिए हम आपको एक्सप्लेन करके नहीं समझा पाएंगे। उत्तर भी आपके समस्त है, उसका प्रश्न भी समस्त है, तो आप प्रश्न उत्तर दोनों तैयार कर लीजिएगा। और एकदम सिंपल भाषा में उत्तर है, ताकि आपको ज़्यादा मतलब कि इतने हार्ड वर्ड नहीं जिसको आप लोग को कोई समझाए तभी आप समझ पाएँ। सिंपल से भाषा में उत्तर मैंने प्रस्तुत करने का प्रयास किया ताकि आप अच्छे से तैयारी कर सकें, ठीक है। ये वाला प्रश्न इतना महत्वपूर्ण है, इसे इग्नोर कर सकते हैं। ध्रुव स्वामिनी नाटक का उद्देश्य, ध्रुव स्वामिनी जो कि प्रमुख जयशंकर प्रसाद जी की एक रचना है, इससे जुड़ा क्वेश्चन आएगा ही आएगा, जयशंकर प्रसाद और ध्रुव स्वामिनी, ठीक है, इनके प्रमुख नाटक है, आएगा पक्का, श्योर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, तो इस प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में इस बार दिखने वाले हैं। और इन सभी प्रश्नों को अगर आप अच्छे वे, मतलब कि इसमें लगभग लगभग मैंने आपको पहले बता दिया कि लगभग लगभग जो प्रश्न है वो इसी वीडियो से आने वाले हैं, ठीक है, आपकी परीक्षा में। तो इनमें दिए गए क्वेश्चन जो हैं और उसके उत्तर हैं, इनको अगर आप अच्छे से तैयार करके जाते हो तो आप कम से कम 40 से 50 नंबर कम से कम आप आसानी से 40 नंबर तो पक्के पक्के आपके हैं, ठीक है। लेकिन सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लेंगे तब, ठीक है। और बाकी मैं आपको बता दूँ भाई, इसमें क्वेश्चन उत्तर तो लिखने होते हैं, एक एक, एक पोर्शन होता है जहाँ पर 2-3 पैराग्राफ दिए, देखिए एक सेक्शन दिया जाता है पैराग्राफ, यानी कि उनका संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए भी आता है, ठीक है, हिंदी में। तो करीब करीब दो चार दिए जाते हैं, ठीक, पैराग्राफ, लेकिन जिसमें से बोला जाता है कि किन्हीं दो पैराग्राफों का संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। तो आपको संदर्भ सहित वाला व्याख्या अपने अकॉर्डिंग तैयार कर लेना है, क्योंकि इसमें ये होता है कि हमेशा पैराग्राफ चेंज होते रहते हैं, तो इसमें पॉसिबल नहीं है कि भाई यही आएगा, लेकिन क्वेश्चन के चांस वही रहते हैं क्योंकि वो हमेशा रिपीटेड है, क्योंकि क्वेश्चन वही रहते हैं, ठीक है। तो बाकी आप ये वाला अपने हैंडल कर लीजिएगा। और हमारी एक और महासंग्राम वीडियो है जो कि आपको हमारे इस चैनल पे ही मिल जाएगी, वो महासंग्राम वीडियो देख लीजिए, ये देख लीजिए, आपको गारंटी है कोई भी आपको फेल नहीं कर सकता परीक्षा में, कोई भी नहीं फेल कर सकता, श्योर है। इस वीडियो को देखिए, एक और हमारी महासंग्राम वीडियो आई थी अभी 5-6 दिन पहले, उसको भी देख लीजिएगा। जय हिंद।